Welcome to our YouTube channel Dagar education. आज हम क्लास ट्वेल्थ का ज्योग्राफी का अध्याय पाँच करेंगे, भू संसाधन तथा कृषि। देखो बच्चों, हम इस अध्याय में पढ़ेंगे कि भू संसाधन क्या होते हैं, कृषि क्या होती हैं और हमारे भारत में किस कितने प्रकार की कृषि होती है और जब कृषि करते हैं तो उस समय हमारे सामने कौन-कौन सी समस्याएँ हैं वो देखने को मिलती हैं। तो इस चैप्टर में हम इन्हीं के बारे में डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले हमारा आता है भू उपयोगी वर्गीकरण, यानी हम भूमि को अलग-अलग प्रकार में बांटते हैं, अलग-अलग भागों में हम भूमि के टुकड़े होते हैं उनको अलग-अलग तरीके से देखते हैं। सबसे पहले हमारा आता है वनों के अधीन क्षेत्र। देखो बच्चों, वनों के अधीन क्षेत्र में हमारी वो भूमि आती है जो कि मुख्य रूप से वन को विकसित करने के लिए वो क्षेत्र छोड़े जाते हैं और हमारे जो वन क्षेत्र के जो अधीन भूमि होती है वो हमारे सरकार के स्वामित्व में होती है। उस, उस क्षेत्र का जो लेखा जोखा होता है वो सरकार करती है। देखो अब आते हैं बंजर व व्यर्थ भूमि। देखो बच्चों, बंजर और व्यर्थ भूमि वो भूमि होती है जिसमें हम कितनी भी प्रौद्योगिकी का भी यूज़ करें, कितनी भी टेक्नोलॉजी लगाएं, लेकिन वो भूमि कभी भी कृषि योग्य नहीं बनाई जा सकती। जैसे कि बंजर पहाड़ी भूभाग, मरुस्थल और जो हमारे जिन स्थान पर ज़्यादा अधिक खड्डे होते हैं वह ये वो हमारे इसके अंतर्गत शामिल होते हैं। अब बात करते हैं गैर कृषि कार्यों में प्रयुक्त भूमि। इसके अंदर हमारी वो भूमि आती है जो कि गैर कृषि क्रियाकलाप में शामिल होती है, यानी कृषि को छोड़कर जिन क्षेत्रों में भूमि का प्रयोग किया जाता है वही हमारी गैर कृषि क्रियाओं में प्रयुक्त भूमि कहलाती है। और इस भूमि का प्रयोग हम सड़क बनाने के लिए, नहर बनाने के लिए, बड़े-बड़े उद्योग लगाने के लिए, भवन निर्माण के लिए, दुकान बनाने के लिए यूज़ करते हैं। देखो स्थानीय चरगाह क्षेत्र। देखो स्थानीय चरगाह क्षेत्र वो भूमि होती है जहाँ पर गांव के लोग अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उस भूमि का यूज़ करते हैं। और जो ये हमारी स्थानीय चरगाह क्षेत्र होते हैं ये मुख्य रूप से जो ग्राम पंचायत होती है या जो सरकार होती है उसके अधिकार में होती है। इस भूमि का केवल एक छोटा भाग निजी स्वामित्व में होता है, यानी इतना बड़ा भाग है तो उसका कहीं ना कहीं बहुत छोटा भाग ही ऐसा होता है जो कि किसी का पर्सनल होता है। ग्राम पंचायत के स्वामित्व वाली भूमि को साझा संपत्ति संसाधन कहा जाता है। देखो बच्चों, साझा संपत्ति संसाधन आपको नाम से ही पता चल रहा है कि ये भूमि सबकी साझली होती है, गांव के सभी लोगों का इस भूमि के ऊपर अधिकार होता है।
अब आती है हमारी विविध तरु फसलों एवं उपवनों के अंतर्गत क्षेत्र। इन क्षेत्रों के अंतर्गत हमारी वो भूमि आती है जिसमें मुख्य रूप से उपवन लगाए जाते हैं, बगीचे लगाए जाते हैं, फलदार पेड़ लगाए जाते हैं और इस प्रकार की भूमि ज़्यादातर निजी स्वामित्व में होती है, यानी वो उस सबकी पर्सनली होती है, वो उसके ऊपर सभी का अधिकार नहीं होता, वो पर्सनली होती है। कृषि योग्य व्यर्थ भूमि। देखो बच्चों, कृषि योग्य व्यर्थ भूमि हम उस भूमि को बोलते हैं जो कि पिछले पाँच वर्ष या उससे अधिक समय तक खाली पड़ी होती है, जिसको हम परती भूमि भी बोलते हैं, यानी जो बिल्कुल खाली पड़ी रहती है, उसके ऊपर किसी भी प्रकार की कृषि नहीं की जाती, वह कृषि योग्य व्यर्थ भूमि कहलाती है। इस भूमि का उद्धार करके इसे कृषि योग्य बनाया जा सकता है, यानी कुछ समय के लिए उसको खाली छोड़ दिया जाता है ताकि भूमि की जो उर्वरता शक्ति है वो वापस आ जाए। अब बात करते हैं वर्तमान प्रतिभूमि। देखो बच्चों, वर्तमान यानी उसको कुछ ही समय हुआ होता है उस भूमि को छोड़े हुए। वह भूमि जो एक कृषि वर्ष या उससे कम समय तक कृषि रहित रहती है वर्तमान प्रतिभूमि कहलाती है। भूमि की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए भूमि को प्रति रखना एवं सांस्कृतिक चलन, यानी ये एक हमारा सांस्कृतिक चलन भी है कि भाई हम भूमि को कुछ समय के लिए खाली छोड़ देंगे तो उसकी जो उर्वरक शक्ति है या जो हम कह सकते हैं जो उत्पादन शक्ति है वो वापस से बढ़ जाएगी और इससे पौष्टिकता उर्वरता वापस आ जाती है। अब बात करते हैं पुरातन प्रतिभूमि। देखो पुरातन प्रतिभूमि हमारी वो भूमि होती है, यह भी कृषि योग्य भूमि होती है जो एक साल से अधिक लेकिन पाँच साल से कम समय तक कृषि रहित होती है, यानी एक साल से तो कम हो, एक साल से तो अधिक होती है और पाँच साल से कम वो भूमि खाली ही पड़ी रहती है। अब है निवल बोया क्षेत्र। देखो निवल बोया क्षेत्र हमारी वो भूमि होती है जिसमें भूमि को बोया, जिसमें भूमि पर फसल को बोया जाता है और उसको निकाला जाता है, उसी को हम निवल बोया क्षेत्र बोलते हैं। देखो वह भूमि जिस पर फसलें उगाई व काटी जाती हैं वह निवल बोया क्षेत्र कहलाता है। अब बात करते हैं भारत में भू उपयोग वर्ग परिवर्तन। देखो बच्चों, भूमि का समय के साथ साथ उपयोग है वो भी अलग-अलग तरीके से किया जाता है। देखो किसी क्षेत्र में भू उपयोग अधिकतर वहाँ की आर्थिक क्रियाओं पर निर्भर है, यानी जहाँ पर आर्थिक क्रियाएं ज़्यादा होती हैं वहाँ भूमि का उपयोग भी ज़्यादा किया जाता है और जहाँ पर आर्थिक क्रियाएं कम होती हैं वहाँ पर भूमि का उपयोग भी कम किया जाता है। जैसे कि एक गांव है, एक शहर है। शहर में भूमि का उपयोग ज़्यादा करते हैं लोग, अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उसका नगरीकरण करते हैं, बड़े-बड़े उद्योग लगाते हैं, अनेक प्रकार की सेवाएं वहाँ पर विकसित करते हैं। और गांव में तो लोग क्या करते हैं कि अपने ये सोचते हैं कि भाई ज़्यादा हम भूमि का यूज़ करेंगे तो उसकी जो उर्वरक शक्ति है वो कम हो जाएगी, इसलिए हमने ऊपर पढ़ा था ना कि वो भूमि को कुछ समय के लिए खाली भी छोड़ देते हैं। समय के साथ आर्थिक क्रियाएं बदलती हैं लेकिन भूमि का आकार क्षेत्रफल की दृष्टि से स्थायी है।
ये तो बिल्कुल ठीक बात है। अब भूमि का टुकड़ा है वो तो उतना ही रहेगा, बेशक जनसंख्या 35 करोड़ से 40 करोड़ चली जाए, 135 करोड़ से चाहे वो 175 करोड़ तक चली जाए, लेकिन क्या है, भूमि तो उतनी ही रहेगी। जनसंख्या बेशक से कितनी ही मिलियंस में या बिलियंस में चली जाए, लेकिन भूमि है उसका आकार तो उतना ही रहेगा, वो तो बढ़ेगा घटेगा नहीं। इसीलिए क्या बो इसीलिए हम बोलते हैं ना कि भूमि तो उतनी ही रहती है, बस वो समय के साथ साथ लोगों में भूमि है वो बढ़ती जाती है। अर्थव्यवस्था के तीन परिवर्तन। देखो बच्चों, हमारे अर्थव्यवस्था के तीन परिवर्तन होते हैं। पहला हमारा है अर्थव्यवस्था का आकार, यानी देखो जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती जाती है वैसे वैसे प्रौद्योगिकी का स्तर है वो भी बढ़ता जाता है, भू संसाधनों पर अधिक प्रभाव पड़ता है, उनके ऊपर ज़्यादा दबाव पड़ता है। और दूसरा हमारा है अर्थव्यवस्था की संरचना। देखो अर्थव्यवस्था की संरचना के हमारे अंतर्गत आता है कि जो द्वितीय और जो तृतीयक सेक्टर होते हैं ना, वो ज़्यादा भूमि का प्रयोग करते हैं बल बजाय प्राथमिक सेक्टर की अपेक्षा। क्योंकि क्या होता है कि आजकल जो लोग हैं वो ज़्यादा प्राथमिक क्रियाओं को छोड़कर द्वितीयक और तृतीयक क्रियाओं पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। और क्या करते हैं कि धीरे धीरे जो लोगों की जो प्रक्रिया है या जो उनका प्रोसेस है वो बदल रहा है। वो गैर कृषि संबंधी जो कार्य हैं उनमें ज़्यादा प्रयुक्त होते हैं, उनमें ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं। थर्ड हमारा है कृषि क्रियाकलापों का अर्थव्यवस्था में कम योगदान। यानी जैसे कि आप देखते हो आज के समय में ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये सोचते कि हमारा खुद का कुछ अपना प्राइवेट बिजनेस हो या हम या हम द्वितीयक या तृतीयक क्रियाकलाप में संकलित हो, ना कि प्राथमिक क्रियाओं में। क्योंकि आप देखते हो कि प्राथमिक क्रियाओं को लोग थोड़ा कम दर्जे का मानते हैं कि भाई जमींदार है, कम पैसे वाला है, तो ऐसे लोगों की जो सोच है वो ऐसे हमें देखने को मिलती है। इसीलिए जो आजकल जो लोग हैं वो ज़्यादा द्वितीयक और तृतीयक क्रियाओं की तरफ भागते हैं और प्राथमिक जो क्रियाएँ हैं उनसे दूर हो होते जाते हैं। यानी हम कह सकते हैं कि कृषि पर निर्भर व्यक्तियों का जो अनुपात है वो धीरे धीरे घटता जा रहा है। और जनसंख्या क्या है कि जो कृषि सेक्टर है उसको छोड़कर प्रतिदिन द्वितीयक और तृतीयक क्रियाकलापों पर ज़्यादा निर्भर होती जा रही है। तो और आप देखोगे कि भाई जो जनसंख्या द्वितीयक और तृतीयक क्रियाकलाप पर निर्भर होती जा रही तो उनके खाते वो खाना तो खाते ही है ना, इसीलिए क्या होता है कि वो प्राथमिक क्रियाओं पर ज़्यादा निर्भर होते हैं, लेकिन वो प्राथमिक क्रियाओं पर में जाना भी नहीं चाहते। यानी उनको खाने के लिए अच्छा आहार चाहिए, अच्छे उनके अच्छा उनको कच्चा माल चाहिए, लेकिन वो कृषि करना पसंद नहीं करते। इसीलिए हम है कह इसलिए हम कह सकते हैं कि जनसंख्या जो कृषि सेक्टर पर निर्भर होती है प्रतिदिन बढ़ती जाती है। ठीक है, उसके बाद है साझा संपत्ति संसाधन, यानी साझा आपको नाम से ही पता चल रहा है कि ये सबकी साझली होती है। यह भूमियाँ यह भूमियाँ सामुदायिक उपयोग के लिए होती हैं और ये किसके राज्य के स्वामित्व में होती हैं, राज्य के अंडर होती हैं। और जो साझा संपत्ति संसाधन होते हैं उसके अंदर हमारा पशुओं के लिए चारा, घरेलू उपयोग के लिए ईंधन, लकड़ी और जो अन्य हमारे जो वन उत्पादन है जैसे कि फल हैं, फूल हैं, औषधि हैं, रेशे हैं, लकड़ियाँ हैं, वह हमारे इसके अंदर शामिल हैं। अब बात करते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में भूमिहीन कृषक अन्य कमजोर आर्थिक वर्ग के जीवन यापन में इन भूमियों का महत्व। देखो बच्चों, जो हमारी साझली भूमि होती है या हम कह सकते हैं जो हमारी साझी भूमि होती है वो उस पर ज़्यादा लोगों का अधिकार होता है, सभी लोग उसका प्रयोग कर सकते हैं, उस पर किसी का प्रमुख ये हम नहीं कह सकते कि भाई आप यूज़ करोगे आप यूज़ नहीं करोगे, ऐसा नहीं होता। वो सभी की साझली होती है, वो लोगों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए होती है। देखो, जिन कृषकों के पास भूमि नहीं होती वह इस भूमि का प्रयोग पशुपालन चरगाह के लिए करते हैं, यानी अपने पशुओं को पालते हैं, अपने पशुओं को चराते हैं, वहाँ से ईंधन, लकड़ियाँ इकट्ठा करते हैं। जैसे कि आपको पता है कि महिलाओं का जो मुख्य कार्य है गांव में देखा जाता है कि भाई वो लकड़ियाँ इकट्ठा करे, खाना बनाने के लिए अपना ईंधन इकट्ठा करे कहीं ना कहीं से। तो क्या होता है कि जो महिलाएं होती हैं उनको सुख सुविधाएं भी मिल जाती हैं कि उनको ज़्यादा दूर इनकी खोज में जाना नहीं पड़ता, यानी उनको पास के स्थान से ही जो लकड़ियां हैं, फल हैं, वो आसानी से प्राप्त हो जाते हैं। और देखो, जो हमारी साझा संपत्ति संसाधन होते हैं उसको हम प्राकृतिक संसाधन भी कहते हैं, यानी जो सामुदायिक प्राकृतिक संसाधन, यानी जिसके ऊपर पूरे समुदाय का अधिकार होता है, ना कि किसी विशेष वर्ग का, जहां सभी सदस्यों को इसके उपयोग का अधिकार होता है। यानी इसमें कोई ये नहीं बोल सकता कि ये मेरा इसके ऊपर अधिकार है और आपका नहीं है, नहीं, यहाँ पर सभी का अधिकार, सभी ग्रामवासियों का अधिकार होता है। अब बात करते हैं भारत में फसल ऋतु। देखो बच्चों, हमारे भारत में अलग-अलग ऋतु आती है, यानी कि हम कह सकते हैं कि भाई गर्मियों में हमारी अलग फसल होती है, सर्दियों में हमारी अलग फसल होती है और जब वसंत ऋतु आती है तब हमारी अलग फसल होती है। इसीलिए हमारे भारत में हम जो हमारी फसल ऋतु है उसको मुख्य रूप से हम तीन भागों में बांटते हैं, यानी रबी, खरीफ और एक हमारी होती है जायद फसलें। देखो रबी फसल, रबी फसल हमारी वो फसल होती है जो कि शीत ऋतु में बोई जाती है, यानी अक्टूबर से दिसंबर के जो महीने होते हैं उनके बीच में बोई जाती हैं। और ये क्या होता है कि अक्टूबर से दिसंबर के बीच में बोने के बाद इसको अप्रैल से जून के बीच इन फसलों को काट लिया जाता है। और इसमें हमारी मुख्य फसलें गेहूं है, सरसों है, चना है और हमारे मटर हैं। अब बात करते हैं खरीफ फसल। देखो बच्चों, खरीफ फसल वो फसल होती है जो कि जून जुलाई में बोई जाती हैं और अगस्त सितंबर में काटी जाती है, या हम कह सकते हैं कि सितंबर से अक्टूबर के बीच हम उनको काट लेते हैं। और इसके हमारे और इसके अंतर्गत हमारे जैसे कि चावल है, मक्का है, कपास है, ये फसलें शामिल हैं। देखो जायद फसलें, जायद फसलें वो फसलें होती हैं जो कि रबी और खरीफ फसल के बीच में बोई जाती हैं। इसमें मुख्य रूप से हमारे फल सब्जियां होती हैं, फल होते हैं, जैसे कि तरबूज है, खरबूजे हैं, ककड़ी है, खीरा है। और जो चारे की फसलें हैं यानी जो पशुओं के लिए चारे के लिए यूज़ में लाई जाती हैं, जैसे कि ज्वार है, जई है, ये सब हमारी जायद फसलें होती हैं। अब बात करते हैं कृषि के प्रकार। देखो बच्चों, हमारी जो कृषि होती है वो मुख्य रूप से दो प्रकार की होती है, एक हमारी संचित और एक हमारी होती है वर्षा निर्भर। संचित कृषि हमारी वो कृषि होती है जिसे हम जिसमें हमें सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है। हमें खुद से कृषि जब हम करते हैं तो हमें फसल की सिंचाई करनी होती है, उस उसमें पानी देना पड़ता है। और वर्षा निर्भर कृषि आपको नाम से ही पता चल रहा है कि ये कृषि जो होती है वो वर्षा पर निर्भर होती है, इसमें हमें पानी देने की आवश्यकता नहीं पड़ती। देखो सबसे पहले बात करते हैं संचित कृषि। संचित कृषि को भी हम दो भागों में बांटते हैं, एक हमारी रक्षित संचित, एक हमारी होती है रक्षित सिंचाई कृषि और एक हमारी होती है उत्पादक सिंचाई कृषि। देखो जो हमारी रक्षित सिंचाई कृषि होती है इसमें क्या होता है कि इसका मुख्य उद्देश्य है आर्द्रता की कमी के कारण फसलों को नष्ट होने से बचाना, यानी फसल को यानी हमारी जो फसल है वो बिना पानी के मर न जाए, यानी उसको पानी ना मिला और वो फसल है वो ख़राब हो जाए, उसकी कमी को पूरी करती, यानी इसमें हम सिंचाई करते हैं। वर्षा के अतिरिक्त जल की कमी को सिंचाई द्वारा पूरा किया जाता है। इसका उद्देश्य ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्र को नमी पहुंचाना है। दूसरी हमारी है उत्पादक सिंचाई कृषि। देखो उत्पादक सिंचाई कृषि में क्या होता है, फसल को पानी देने के साथ साथ उसमें हमारा मुख्य उद्देश्य ये होता है कि हमारी जो फसल की जो उत्पादकता है वो भी अच्छी हो। वर्षा निर्भर कृषि यानी वर्षा निर्भर कृषि भी हमारी दो प्रकार की होती है, एक हमारी शुष्क भूमि कृषि और एक हमारी होती है आर्द्र भूमि कृषि। देखो जो हमारी शुष्क भूमि कृषि होती है वो क्या होती है, भारत में शुष्क भूमि कृषि मुख्य रूप से उन प्रदेशों में की जाती है जहां वर्षा 75 सेंटीमीटर से कम होती है। यानी जिन जिन क्षेत्रों में 75 सेंटीमीटर से कम वर्षा देखने को मिलती है वहां पर हमारी जो शुष्क भूमि कृषि है वो की जाती है। यानी वहाँ जो भी फसलें हम बोते हैं उनको पानी की जो आवश्यकता है वो बहुत कम मात्रा में देनी पड़ती है। उदाहरण के लिए जैसे कि रागी है, बाजरा है, मूंग है, चना है। आपको पता ही जैसे कि बोलते हैं ना चना तो ये बोलता है कि मेरे को एक बार पानी दो और मैं तुम्हें फल दूंगा, यानी ये ऐसी फसलें हैं जिनको पानी की आवश्यकता बहुत कम मात्रा में होती है और ये फसलें हमारी शुष्कता को सहने वाली फसलें होती, यानी वो गर्मी को या हम कह सकते हैं कि वो ड्राइनेस को आसानी से सह सकती हैं। इनको पानी की आवश्यकता भी बहुत कम होती है। आर्द्र भूमि कृषि, देखो बच्चों, जो हमारी आर्द्र भूमि कृषि होती है यह कृषि उन क्षेत्रों में की जाती है जहां वर्षा अधिक होती है तथा नमी भी अधिक होती है। यानी ये फसलें वो फसलें होती हैं जहां पर बारिश ज़्यादा होती है और बारिश ज़्यादा होती है इसका मतलब इन फसलों को पानी की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन देखो बच्चों, कई बार ऐसा भी देखने को मिलता है कि भाई बेशक उन फसलों को पानी की आवश्यकता ज़्यादा होती है, लेकिन वर्षा अगर ज़रूरत से ज़्यादा भी हो जाती है तो फसलें ख़राब हो जाती हैं, उन क्षेत्रों को बाढ़ का सामना करना पड़ता है, मृदा अपरदन का सामना करना पड़ता है। इन क्षेत्रों में वह फसलें उगाई जाती हैं जिन्हें पानी की अधिक आवश्यकता होती है, जिन्हें पानी अधिक मात्रा में चाहिए होता है, जैसे कि चावल है, जूट है, गन्ना है, इन फसलों को पानी ज़्यादा मात्रा में चाहिए होता है। अब बात करते हैं खाद्यान्न फसल। देखो बच्चों, जो हमारी खाद्यान्न फसल होती हैं उसको हम बोलते हैं जो हमारी खाने योग्य फसल होती हैं, जिनको हम खाते हैं। जैसे आपको पता ही है कि हमारा भारत एक कृषि प्रधान देश है। भारत में अलग-अलग क्षेत्रों पर अलग-अलग प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं। भारत में कुल बोए क्षेत्र में लगभग चौवन प्रतिशत भाग पर अनाज बोया जाता है, यानी हंड्रेड परसेंट में से फिफ्टी फोर परसेंट पर हमारे भारत में फसल बोई जाती है जो कि हमारे खाने योग्य होती है। भारत विश्व में लगभग ग्यारह प्रतिशत अनाज उत्पन्न कर करके अमेरिका व चीन के बाद तीसरे स्थान पर है। यानी सबसे ज़्यादा जो अनाज उत्पन्न करता है वो अमेरिका है, फिर चीन है और तीसरे नंबर पर हमारा भारत आता है, जो कि सबसे अधिक मात्रा में अनाज उत्पन्न करता है पूरे विश्व में। यानी हमारा भारत कौन से नंबर पर है? तीसरे नंबर पे। ये आपको याद होना चाहिए, ये एक नंबर में पूछ लिया जाता है। अब बात करते हैं सबसे पहले चावल की। देखो बच्चों, चावल आप जानते ही हो कि चावल एक ऐसा भोजन है जिसे हमारी ज़्यादा से ज़्यादा जनसंख्या खाना पसंद करती है। आपने देखा होगा कि हर घर में एक टाइम तो चावल बनाए ही जाते हैं। भारत चावल का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। देखो बच्चों, उत्पादक इसलिए क्योंकि हमारे पूरे भारत में जो हम पूरा प्रतिशत फसल बोते हैं या हम कह सकते हैं कि हम हंड्रेड प्रतिशत फसल बोते हैं तो उसमें ट्वेंटी वन पॉइंट टू हम कि, किसका भाग बोते हैं, चावल का भाग बोते हैं। और हमारे चावल को 25 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा तापमान की आवश्यकता होती है। इसे उगाने के लिए अधिकतर जल की आवश्यकता होती है, जो को आप जो कि आपको पता ही है कि जब हम धान की प्योद लगाते हैं तो हमें पानी की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है। और चावल मुख्य रूप से हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश में बोया जाता है। और पश्चिम बंगाल में तो चावल जो वहाँ के जो कृषि जो वहाँ के जो कृषक हैं वो एक साल में चावल की तीन फसलें उगा लेते हैं, ओस, अमन और बोरो। अब बात करते हैं गेहूँ। गेहूँ से तो आप बहुत अच्छे से परिचित हैं कि भाई हम गेहूँ हम खाना खाते हैं, रोटी खाते हैं तो गेहूं का तो हम उसमें यूज़ करते ही हैं। हमारी जो रोटी होती है वो गेहूं की ही मोस्टली बनाई जाती है। भारत में चावल के बाद गेहूं दूसरा प्रमुख अनाज है। गेहूं को रबी ऋतु में बोया जाता है। गेहूं को ठंडे तापमान और 50 से 75 से सेंटीमीटर की वर्षा की आवश्यकता होती है। यानी गेहूं तब होता है जब कम से कम 50 से 75 सेंटीमीटर तो वर्षा होनी ही चाहिए। देश में कुल बोए क्षेत्र के लगभग 14 प्रतिशत भाग पर गेहूं की कृषि की जाती है। और हमारे जो गेहूं के जो प्रमुख राज्य हैं जैसे कि राजस्थान है, उत्तर प्रदेश है, पंजाब है और हमारा हरियाणा है। अब बात करते हैं ज्वार। देखो बच्चों, ज्वार आपको पता ही है जो कि हम मुख्य रूप से पशुओं को डालते हैं। पशुओं का एक हम कह सकते हैं कि चारा होता है। देश के कुल बोए क्षेत्र में 16.5 प्रतिशत भाग पर मोटे अनाज की कृषि की जाती है। इसमें जा इस, इसमें जो ज्वार है वो हमारी प्रमुख फसल है जो 5.3 प्रतिशत भाग पर बोई जाती है। यानी 16.5 प्रतिशत सारा मोटा अनाज होता है और उस 16.5 में से 5.3 हमारी ज्वार बोई जाती है। इसमें पोषक तत्व अधिक मात्रा में मिलते हैं। ज्वार देश की तीसरी महत्वपूर्ण खाद्य फसल है। यह वर्षा पर निर्भर होती है। जैसे आपको पता ही है, जैसे जैसे वर्षा होने लगती है तो क्या करते हैं कि लोग ज्वार को बो देते हैं और ज्वार है वो वर्षा के जितनी वर्षा होती है या हम कह सकते हैं कि वो वर्षा पर आधारित होती है, हमें उसमें पानी देने की अलग से ज़रूरत नहीं पड़ती या हम कह सकते हैं कि हमें सिंचाई की आवश्यकता इसमें नहीं होती। और हमारे जो ज्वार के जो मुख्य राज्य हैं, कर्नाटक है, मध्य प्रदेश है, आंध्र प्रदेश है और जो महाराष्ट्र है वो सबसे अकेला एक ऐसा राज्य है जो कि हमारे भारत में सबसे अधिक ज्वार का उत्पादन करता है। अब बात करते हैं बाजरा की। देखो, बाजरे के बारे में भी आप जानते ही होंगे, यह भी हमारा एक मोटा अनाज है। यह फसल देश के कुल बोए क्षेत्र में लगभग 5.2 प्रतिशत भाग पर उगाई जाती है। यानी यह बलुआ और काली मिट्टी पर उगाया जाता है। देखो बच्चों, जो बलुआ और जो काली मिट्टी होती है उसके ऊपर जो बाजरे की फसल है वो की जाती है। और जो बाजरा है वो मुख्य रूप से राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र में बोया जाता है। अब आता है हमारा मक्का। देखो बच्चों, मक्के का आपको पता ही है कि हम मक्के की रोटी बनाते हैं और आपको पता है पंजाब में तो यह फेमस है मक्के की रोटी और सरसों का साग। देखो, मक्का एक खाद्य तथा चारा फसल है, यानी मक्के को हम खाते भी हैं और हम उसको पशुओं को भी डालते हैं, जो निम्न कोटि मृदा एवं अर्ध शुष्क जलवायु परिस्थितियों में उगाई जाती है। यानी इत, इसे इतनी पानी की आवश्यकता भी नहीं होती, ये अर्ध शुष्क जलवायु में भी उगाई जा सकती है।
और देखो, हमारी जो मक्का होती है वो अन्य मोटे अनाजों की अपेक्षा इसकी जो पैदावार होती है वो बहुत अधिक होती है। और मक और जो मक्का है वो मुख्य रूप से कर्नाटक, बिहार, तेलंगाना और राजस्थान में बोई जाती है। दालें, देखो दालें आपको पता ही है, हम अनेक प्रकार की दालें खाते हैं और ये भी पता है कि जो दाल होती है उसमें जो पौष्टिक मात्रा होती है वो बिल्कुल प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। भारत दालों का प्रमुख उत्पादन देश है। भारत में दालों की खेती अधिकतर दक्कन पठार, मध्य पठारी भाग तथा उत्तरी पश्चिम के शुष्क भागों में की जाती है। चना, चना क्या होता है? यह हमारी एक उष्णकटिबंधीय क्षेत्र की फसल है। यह मुख्यतः वर्षा आधारित होती है और चने को पानी की जो आवश्यकता है वो भी बहुत कम मात्रा में चाहिए होती है। चने को ज़्यादा मात्रा में पानी की ज़रूरत नहीं होती। यह देश के मध्य पश्चिमी तथा उत्तर पश्चिमी भागों में रबी ऋतु में बोई जाती है और हमारे जो चने के जो मुख्य राज्य हैं वो हरियाणा है, पंजाब है। अब बात करते हैं अरहर। देखो अरहर आपने नाम भी सुना होगा, यह हमारी एक प्रकार की दाल ही होती है। इसे हम लाल चना भी बोलते हैं, यानी अगर अरहर और लाल चना अगर कहीं पर आए तो उसका मतलब एक ही होता है। और हम अरहर को पिजन पी के नाम से भी जानते हैं। महाराष्ट्र में अरहर का उत्पादन सबसे अधिक किया जाता है और मुख्य रूप से जो अरहर है वो कर्नाटक, गुजरात और मध्य प्रदेश में बोया जाता है। देखो तिलहन की फसल, तिलहन से क्या होता है कि जिसको हम तिल भी बोलते हैं, इससे हम तेल निकालते हैं। जो बोलते हैं ना कि तिल का तेल सेहत के लिए अच्छा होता है, कई लोग उससे मालिश भी करते हैं। खाद्य तेल निकालने के लिए तिलहन की खेती की जाती है और इसके जो मुख्य राज्य गुजरात, राजस्थान और हमारा तेलंगाना। अब बात करते हैं मूंगफली। देखो बच्चों, मूंगफली आप सर्दियों में खाते ही हैं और जो मूंगफली है वो एक शुष्क प्रदेश में उगाए जाने वाली फसल है, यानी मूंगफली को ज़्यादा अधिक पानी की आवश्यकता नहीं होती, परंतु दक्षिणी भारत में यह रबी ऋतु में बोई जाती है। यानी हमारे कुछ ऐसे प्रदेश हैं जिन्हें हम शुष्क ऋतु में मूंगफली को बोते हैं और कुछ ऐसे प्रदेश हैं जो जिसमें हमारा दक्षिणी भारत शामिल है, वहाँ पर मूंगफली की जो खेती है वो रबी ऋतु में की जाती है। और इसके जो मुख्य राज्य हैं राजस्थान, गुजरात, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश। अब बात करते हैं तोरिया व सरसों। देखो बच्चों, तोरिया और जो सरसों हैं वो बहुत से तिलहन शामिल हैं। इसके अंदर अनेक प्रकार के जो तिलहन होते हैं वो शामिल होते हैं, जैसे कि राई, यहाँ पर लाई नहीं, यहाँ पर राई, राई, सरसों, तोरियाँ, तारा मिर्च, ये सब इसमें शामिल हैं। ये उष्णकटिबंधीय फसलें हैं तथा भारत के मध्य एवं उत्तरी पश्चिमी भाग में रबी ऋतु में बोई जाती हैं। और इसके जो मुख्य राज्य हैं हरियाणा है, मध्य प्रदेश है और पंजाब है।
और यहाँ पर जो चैप्टर है वो हाफ ख़त्म होता है और जो सेकंड पार्ट में मैं आपको जो हमारे एक दो टॉपिक बच गए हैं वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करवाऊंगी।